एक demo Video आपको और आपकी टीचिंग स्टाइल को रिप्रेजेंट करता है। किस तरह से आप बोलते हैं, सब्जेक्ट को एक्सप्लेन करते हैं, ये समझ में आता है। demo देने का मतलब क्वेश्चन सॉल्व करना नहीं है और ना ही डेफिनेशंस को रीड करना है। एक चार से छः मिनट के demo Video में किस तरह से आप अपनी बात को रख पा रहे हैं, सब्जेक्ट को एक्सप्लेन कर पा रहे हैं, फ्लो और कनेक्टिविटी मेंटेन करते हुए ये ऑब्जर्व किया जाता है, एनालाइज किया जाता है। ये इंश्योर करने के लिए कि आपका demo Video सिलेक्ट हो, इसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। तो शुरू करते हैं पहले पॉइंट के साथ, जो है इंट्रोडक्शन। जब भी आप अपना demo शुरू करें, अपने आप को इंट्रोड्यूस ज़रूर करें। अपना नाम बताइए, क्या सब्जेक्ट आप पढ़ाते हैं और किस क्लास को आप पढ़ाते हैं या पढ़ा चुके हैं। ये इंट्रोडक्शन आपका 10 से 15 सेकेंड के अंदर कवर होना चाहिए। बहुत ज़्यादा डिटेलिंग आपको यहाँ पर नहीं देना है। इसके बाद ही आप अपने टॉपिक को शुरू करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे अपना इंट्रोडक्शन देना है तो मैं बोलूँगी, my name is Nidhi and I teach mathematics to class eleventh and twelfth. Please stay with me for the next few minutes to understand how I teach. आप चाहें तो हिंदी में भी बोल सकते हैं, मेरा नाम ये है, मैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास को मैथ्स पढ़ाती हूँ, साइंस पढ़ाती हूँ और अगले कुछ मिनट आप मेरे साथ रहेंगे तो समझ पाएंगे किस तरीके से मैं चीज़ों को एक्सप्लेन करती हूँ, कॉन्सेप्ट्स को एक्सप्लेन करती हूँ। तो इस चीज़ को आप अपने तरीके से, अपने ढंग से, अपने शब्दों में बताएं, अपना नाम, अपना सब्जेक्ट और किस क्लास को आप पढ़ाते हैं, ये सारी चीज़ें आप बोल सकते हैं। इसके बाद आपको टॉपिक को शुरू करना है। अब दूसरी चीज़ है कि किस टॉपिक पर हमें वीडियो बनाना है। तो यहाँ पर आपको कोशिश करना है एक बहुत ही सिंपल और बेसिक टॉपिक आप लेकर चलें और उसे आप अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करें। तो यही अप्रोच आपको लेकर चलना है। जो भी टॉपिक आप सिलेक्ट करें, पहले आप उसकी नेसेसिटी बताएं कि हमें पढ़ना क्यों है, फिर आप उस टॉपिक पर आएँ और उसको एक्सप्लेन करना शुरू करें। डेफिनेशन अगर आप इंक्लूड कर रहे हैं तो रीड मत करिए, उस डेफिनेशन को एक्सप्लेन करिए और कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा आप डायग्राम्स यहाँ पर यूज़ करें, इमेजेस यहाँ पर यूज़ करें। इसके बाद बारी आती है किस तरीके से आप वीडियो को रिकॉर्ड करेंगे। तो यहाँ पर आप अपना फ़ोन कैमरा यूज़ करेंगे, जिसे आप प्लेस करेंगे एक Tripod के ऊपर, और अगर आपके पास Tripod नहीं है तो एक हाइट पर आप बुक्स को रख सकते हैं और एक प्लेन सरफेस पे आपको अपने फ़ोन को प्लेस करना है। जो आपका फ़ोन है उसको आपको इस तरह से लैंडस्केप मोड में प्लेस करना है, हॉरिजॉन्टली प्लेस करना है। पीछे आपका व्हाइट बोर्ड है, अलाइनमेंट आप देख सकते हैं जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। यहाँ पर जो हमारा व्हाइट बोर्ड है वो मेजर एरिया को कवर कर रहा है। व्हाइट बोर्ड का जो बेस है वो यहाँ पर आ रहा है और जो उसका ऊपर का एरिया है वो यहाँ पर दिख रहा है। तो that means पूरा जो व्हाइट बोर्ड है वो हमारा क्लियरली यहाँ पर विजिबल है। इसके अलावा जो कैमरा हम यूज़ करेंगे रिकॉर्डिंग के लिए वो ये वाला होगा, जो बैक फेसिंग कैमरा है उसको हम यूज़ करेंगे। फ्रंट फेसिंग कैमरा है उसको यूज़ नहीं करना है यहाँ पर।
फ्रंट फेसिंग कैमरा से आपने अगर रिकॉर्डिंग की तो आपको मिरर इमेज देखने को मिलेगी, इसलिए फ्रंट फेसिंग कैमरा आपको नहीं यूज़ करना है। अब लिखने के लिए आपको यूज़ करना है एक वाइट बोर्ड, थोड़ा सा बड़ा साइज़ का बोर्ड यहाँ पर यूज़ करना है जिससे कि आप प्रॉपरली डायग्राम्स भी बना सकें और लिखकर चीज़ों को एक्सप्लेन भी कर सकें। जो वाइट बोर्ड का सरफेस है वो साफ़ होना चाहिए। डार्क कलर की इंक आपको यूज़ करना है, ब्लू प्रेफरेबली ब्लैक। बड़े अक्षर लिखना है जिससे कि दूर से भी चीज़ें विजिबल हों और इस तरह से लिखना है कि आप भी बोलते हुए दिखें अपने कैमरे में और जो वाइट बोर्ड है वो भी प्रॉपरली विजिबल हो। ये पूरा सेटअप करने के बाद आपको रिकॉर्डिंग शुरू करना है और यहाँ पर जो वाइट बोर्ड है इस पर पहले आपको जो भी आप टॉपिक पढ़ा रहे हैं वो हेडिंग आपको यहाँ पर लिखना है। जब आप बोलना शुरू करें तो जो बैक फेसिंग कैमरा है उसको आपको देखकर बोलना है और सिर्फ ये नहीं करना है कि आप यहाँ पर चीज़ों को लिखते जा रहे हैं, एक्सप्लेन करते जा रहे हैं। बीच-बीच में आपको आई कांटेक्ट भी मेंटेन करना है। यहाँ पर थोड़ा आपने अगर कुछ डायग्राम बनाया, एक्सप्लेन किया तो आप थोड़ी देर के लिए कैमरे में देखकर बोलेंगे, फिर दोबारा से आप वाइट बोर्ड पर आ सकते हैं, चीज़ों को यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हैं। बट कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा समय आप कैमरे को देखकर बोलें, एक आई कांटेक्ट यहाँ पर मेंटेन करें। इन केस आप अपने आप को शो नहीं करना चाहते हैं तो एटलीस्ट इंट्रो और एक्स्ट्रो में तो आपको अपना फेस शो करना ही करना है। बीच में आप चाहें तो थोड़ी देर के लिए हट सकते हैं, जो आपका फोकस है वो आपके वाइट बोर्ड पर हो सकता है। But for most of the video कोशिश करिए एक कनेक्शन बनाने के लिए जो आपका फेस है वो भी आपके कैमरे में विजिबल होना चाहिए। इसके बाद बारी आती है ऑडियो क्वालिटी की। आपका जो प्रोनाउंसिएशन है वो क्लियर होना चाहिए, जो आप बोल रहे हैं वो क्लियरली सुनाई देना चाहिए। आप जहाँ से भी रिकॉर्डिंग करें वहाँ पर बैकग्राउंड नॉइस नहीं होना चाहिए, इसलिए कोशिश करिए या तो आप अर्ली मॉर्निंग या फिर लेट नाइट इस टाइम पर अगर आप रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपको कम से कम बैकग्राउंड नॉइस का प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। एको को भी अवॉइड करना है, खाली रूम में रिकॉर्डिंग नहीं करना है, नहीं तो जो आपकी आवाज़ है वो गूंजेगी और जो आप बोल रहे हैं वो क्लियरली समझ में नहीं आएगा। इन सभी चीज़ों की थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस करना होगा, जिससे कि जब आप कैमरे में देखकर बोलें तो ऐसा ना लगे कि आपने कुछ रट लिया है और फिर आप उसको बोल रहे हैं। थोड़ा प्रैक्टिस कर लेंगे तो नेचुरली आप चीज़ों को एक्सप्लेन कर पाएंगे। बस एक कॉन्फिडेंस के साथ बोलिए, नेचुरल वे में बोलिए कि आप ऐसे बात कर रहे हैं जैसे कि आप स्टूडेंट से बात कर रहे हैं, ना कि अपने कैमरे को देख के बोल रहे हैं। उससे क्या होगा, एक थोड़ा सा कनेक्शन डेवलप होगा जो आपके demo की ओवरऑल क्वालिटी को इन्हांस करेगा। तो ये थे कुछ पॉइंट्स जिनका आपको ध्यान रखना है एंड I am sure अगर आप इन सभी पॉइंट्स पर थोड़ा सा अटेंशन पे करेंगे तो जो आपका demo Video है वो बहुत अच्छे से बनेगा and I am very much sure वो सिलेक्ट भी होगा। I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए अगर इस वीडियो से कुछ सीखने मिला हो, और इस तरह के और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।